एपिसोड नंबर 27 की स्टार्टिंग होती है और ली किनलुआई को एक शॉप में लाता है और किनलुआई उससे कह रही होती है, एक मिनट रुको, क्या हम घर नहीं जा रहे हैं और तुम मुझे यहाँ इस शॉप में क्यों लाए हो? और वहीं ली शॉप के स्टाफ से कहता है, उसको यहाँ के सबसे अच्छे कपड़े दिखाओ। तब वो स्टाफ कहती है, यस सर। और किनलुआई ली से कहती है, ली तुम हमेशा अपनी मन की ही क्यों करते रहते हो और मैं नहीं चाहती कि तुम मेरे लिए ये सब करो। फिर ली कहता है, क्या ऐसा है? और कल हम तुम्हारी मॉम डैड के घर वापस जा रहे हैं और तुम क्या चाहती हो कि तुम ऐसे गंदे कपड़े पहनकर वहाँ जाओ और तुम वहाँ ऐसे गंदे कपड़े पहन के गई तो लोग तुम्हारा मज़ाक उड़ाएँगे। फिर किल्लुआई शौक होते हुए कहती है, क्या सच में तुम मेरे घर वापस जाना चाहते हो? तब ली कहता है हाँ तो इसमें क्या गलत है? और मैंने तुम्हें कार में पहले ही कहा था कि हम डिनर के लिए तुम्हारे घर जा रहे हैं। फिर किल्लुआई कहती है, लेकिन तभी पीछे खड़ी स्टाफ कहती है, मैडम इस तरफ़ आइए। वो लोग उस रूम में जाते हैं और वो स्टाफ कहती है, मैम आपको इन सेट में से ज़रूर कुछ पसंद आएगा। तब ली कहता है, मुझे देखने दो। फिर ली उनमें से एक सेट निकालता है और किल्लुआई को दिखाते हुए कहता है, ये देखो, ये ड्रेस तुम पर बहुत अच्छी लगेंगी। फिर किल्लुआई कहती है, ओके। फिर वो मन में कहने लगती है, छोड़ो, आखिरकार हम एक फैमिली है, अभी या बाद में मुझे घर तो वापस जाना ही है। फिर ली कहता है, क्या हुआ, तुम यहाँ क्यों खड़ी हुई हो, जाकर तुम अपने कपड़े चेंज क्यों नहीं करती, क्या तुम्हें मेरी इसमें कोई मदद चाहिए? तब किल्लुआई कहती है, नहीं, मैं खुद जाकर अपने कपड़े चेंज कर सकती हूँ। फिर सीन चेंज होता है और हमें नेक्स्ट डे की सुबह दिखाई जाती है, जहाँ वो दोनों ओल्ड अपार्टमेंट में होते हैं और ली कह रहा होता है, किल्लुआई जागो, उठने का समय हो गया है। फिर ली किल्लुआई के गालों को खींचते हुए कहता है, उठो और जाओ मेरे लिए नाश्ता बनाओ। फिर किल्लुआई जाग जाती है और कहती है, क्या टाइम हुआ है? तब ली किल्लुआई के सामने क्लॉक फेंक कर कहता है, खुद ही देख लो। फिर किल्लुआई क्लॉक देखती है और चिल्लाते हुए कहती है, क्या दस बज गए, तुमने मुझे इतनी लेट क्यों उठाया ली? तब ली कहता है, मैं तुम्हें बहुत देर से उठा रहा हूँ। फिर किल्लुआई चिल्लाते हुए कहती है, अरे नहीं, मैं बहुत लेट हो चुकी हूँ। फिर ली कहता है, तुम इतना क्यों घबरा रही हो, मैंने तुम्हारे लिए आज छुट्टी मांगी है। ये सुन किल्लुआई चिल्लाते हुए कहती है, क्या तुमने मुझसे बिना पूछे मेरे लिए छुट्टी क्यों मांगी? फिर ली कहता है, आज हम तुम्हारे घर वापस जा रहे हैं और तुम अभी भी काम के बारे में ही क्यों सोच रही हो? और मिसेस ली, तुम मुझे ये मत कहना कि तुम इस बारे में भूल गई थी। तब किल्लुआई कहती है, आ, नहीं नहीं मुझे याद था। फिर ली कहता है, मुझे सच में समझ नहीं आता कि तुम उस नौकरी की इतनी परवाह क्यों करती हो और तुम एच एन जे कंपनी के प्रेसिडेंट की वाइफ हो, तो तुम्हें बाहर जाकर काम करने की क्या जरूरत है, मैं तुम्हारा क्या सपोर्ट नहीं कर सकता? तब किल्लुआई कहती है, मुझे तुम्हारे सपोर्ट की जरूरत नहीं है, मुझे मेरी नौकरी पसंद है। ये सुन ली मन में कहता है, क्या तुम्हें सच में काम पसंद है या वहाँ पर काम करने वाले लोग? फिर ली किल्लुआई को कार्ड देते हुए कहता है, ये लो, ये एक अनलिमिटेड कार्ड है, तुम्हें जैसे इस्तेमाल करना है तुम वैसे इस्तेमाल करो, लेकिन बस अपनी जाकर नौकरी छोड़ दो। फिर किल्लुआई चिल्लाते हुए कहती है, नहीं मुझे ये कार्ड नहीं चाहिए और ना ही मैं अपनी नौकरी छोड़ने वाली हूँ। फिर ली कहता है, क्योंकि तुम्हें ये कार्ड नहीं चाहिए तो जाकर इन्हें डस्टबिन में फेंक दो। ये कहकर ली वहाँ से जाने लगता है और किल्लुआई चिल्लाते हुए कहती है, तुम फिर से पागल क्यों हो रहे हो ली? फिर ली वहाँ से चला जाता है और किल्लुआई उस कार्ड को उठाती है और कहती है, बस ली मैं तुम पर भरोसा नहीं करना चाहती क्योंकि जब मैं वापस जाऊंगी तो मैं इतना अपमानित महसूस नहीं करूंगी। और गाइस इसके साथ एपिसोड नंबर 27 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।